दोस्तों नमस्कार, मैं हूं जय और आप देख रहे हैं Jay's The News। Maharashtra में एनसीपी कोटे से मंत्री नवाब मलिक की गिरफ्तारी के बाद अब जो है वहां पे पूरी तरह से हंगामा मचा हुआ है। पूरी तरह से वहां के जितने भी बड़े पॉलिटिशियन, चाहे वो sharad pawar हों, उद्धव thackeray हों, सारे के सारे लोग जो है डर चुके हैं और अब उनको भी पता चल चुका है कि ED की टीम अब जो है कुछ भी कर सकती है, किसी भी बड़े मंत्री और नेता को गिरफ्तार कर सकती है, क्योंकि जो नवाब मलिक हैं वो एक बड़े मंत्री थे, साथ में ही उनको ED की टीम के द्वारा बिना किसी नोटिस दिए जो है उनको उनके घर पे पहुंच गई थी और उनको जो है बिना किसी नोटिस के ही गिरफ्तार कर लिया था। तो इसको लेकर अब जो है पूरी तरह से महाराष्ट्र में हंगामा मचा हुआ है। अब इन्हीं सब चीज़ों के बीच में sharad pawar ने एक बहुत ही बड़ा कदम उठाया है। जैसा कि अभी सूत्रों से अपडेट आ रही है, इसमें दावा किया जा रहा है कि sharad pawar जो हैं वो उद्धव thackeray से मुलाकात करने के लिए आज जो है अपने घर से निकलेंगे और शाम को साढ़े छः बजे जो है एक मीटिंग रखी गई है और इस मीटिंग में उद्धव thackeray और sharad pawar ही शामिल होंगे और वहाँ पर वो जो है नवाब मलिक की गिरफ्तारी को लेकर चर्चा करेंगे और इस पे जो है हल निकालने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार किस तरह से उद्धव thackeray गवर्नमेंट को बचाया जाए और किस तरह से जो नवाब मलिक हैं, जो भी उनके बड़े मंत्री और नेता एक के बाद एक ED की गिरफ्त में आ रहे हैं, उनको ED की गिरफ्त से किस तरह से बचाने की कोशिश की जा सकती है। इसको लेकर जो है आज sharad pawar और उद्धव thackeray एक दूसरे से चर्चा करेंगे और ये जो मीटिंग रखी गई है वो साढ़े छः बजे के करीब आज शाम को रखी गई है। देखते हैं अब ये दो के दोनों लोग जब आपस में मीटिंग करेंगे, एक दूसरे से बात करेंगे, उसके बाद इनके द्वारा क्या फैसला लिया जाता है। क्योंकि आपको बता दूं कि बीजेपी, अ, शिवसेना के सांसद संजय राउत पिछले काफ़ी टाइम से लगातार ये दावा कर रहे हैं कि बीजेपी के कई बड़े पॉलिटिशियन एक साथ जो है गिरफ्तार होने वाले हैं। तो क्या इन दो के दोनों के बीच में जब ये मीटिंग होगी तो उसके बाद ये कोई कड़ा फैसला लेंगे, मतलब कि बीजेपी नेताओं की जो गिरफ्तारी के लेकर दावा किया जा रहा है सर संजय राउत के द्वारा, उस उनको जो है गिरफ्तार किया जाता है कि ये लोग जो है पूरी तरह से डर जाएंगे और जो गिरफ्तारी की बात कर भी रहे थे वो पूरी तरह से शांत हो जाएंगे। लेकिन अगर बात की जाए संजय राउत की, तो संजय राउत अभी भी लगातार ED के ऊपर निशाना साध रहे हैं। उनके द्वारा दावा किया जा रहा है कि वो जल्द से जल्द जो ED के ऑफिसर हैं उनको पूरी तरह से एक्सपोज कर देंगे, उन्होंने कितने बड़े-बड़े घोटाले किए हैं उसको भी पूरी तरह से एक्सपोज कर देंगे। अब देखते हैं आने वाले टाइम पे क्या ये सच में संभव होता है कि संजय राउत जो है सिर्फ और सिर्फ इसी, ऐसे ही इस तरह की बातें कर रहे हैं। और सबसे बड़ी बात कि आज की मीटिंग यानी उद्धव thackeray और sharad pawar की जो मीटिंग होगी साढ़े छः बजे, उस, उसके बाद जो है कई बड़े फैसले लिए जा सकते हैं। आपका क्या ओपिनियन है इस पर, आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।